हेलो दोस्तों, आज मैं आपके सामने cooling tower का रिलेटेड कुछ वीडियो लेकर आया हूं दोस्तों। तो उम्मीद है कि हमारा वीडियो को आप पूरा देखेंगे दोस्तों, और उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए आज एक आपके लिए नया वीडियो लेकर आया हूँ। तो जो नया वीडियो लेकर आया हूँ दोस्तों, ये cooling tower रिलेटेड है। ओके दोस्तों, ये वीडियो interview में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बहुत ही पूछा जाता है। कोई भी अगर ऑपरेटर वगैरह या सुपरवाइजर वगैरह हो, यहाँ तक कि इंजीनियर लेवल के भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है। Cooling tower के लिए जो आज हम क्वेश्चन लेकर आए, देखिए क्वेश्चन, लेकिन वीडियो को पूरा देखेंगे दोस्तों। अगर वीडियो को अगर जरा सा भी आप स्किप करेंगे तो समझ में नहीं आएगा। वीडियो को पूरा देखें। और ये क्वेश्चन जो हम आपको बता रहे हैं, 3-4 क्वेश्चन है, ज़्यादा समय नहीं लगेंगे, उसमें क्या है आप देख के पूरा समझ सकते हैं। ओके दोस्तों, तो आइए हम चलते हैं वीडियो की ओर। देखिए दोस्तों, आज जो हम आपको बताने जा रहे हैं, आज हम बताने जा रहे हैं आपको सीटी परफॉर्मेंस यानी cooling tower का परफॉर्मेंस बताने जा रहे हैं। तो cooling tower का जो परफॉर्मेंस बताने जा रहे हैं, तो cooling tower performance किस पे डिपेंड करता है? अगर ये आपसे interview पूछता है कि cooling tower आपसे किस पे डिपेंड करता है, तो ये range पे डिपेंड करता है, approach पे डिपेंड करता है, WP depend, सब पे बेटर जो डिपेंड करता है वो approach पे डिपेंड करता है। ये तो डिपेंड तो चारों में करता है, ये तीन जो डिपेंड करता है, एक है हीट लोड, अभी बताएंगे हम। लेकिन ये सब में से अगर सबसे बेहतर अगर पूछा जाए कि सबसे बेस्ट जो है किस पे डिपेंड करती है, approach पे, इस पे डिपेंड करता है। अभी दोस्तों, तो आइए हम बताने जा रहे हैं कि range किसको बोलते हैं, cooling tower का range क्या होता है, approach क्या होता है, WPP क्या होता है। ओके दोस्तों, तो आइए देखते हैं अभी। देखिए दोस्तों, ये हमारा एक cooling tower है। ओके दोस्तों, यहाँ पानी इन हो रहा है, यहाँ से आउट हो रहा है, यहाँ वाटर आउट हो रहा है, यहाँ पे पानी इन हो रहा है और यहाँ से पानी आउट हो रहा है। इसको बोलते हैं हॉट वाटर टेम्परेचर, इसको बोलते हैं कोल्ड वाटर टेम्परेचर, और इसको WBT, wet bulb temperature. अभी हम बताएंगे दोस्तों कि वेट बल्ब टेम्परेचर क्या होता है। तो ये हो गया हमारा वेट बल्ब टेम्परेचर। ओके दोस्तों, ये हमारा cooling tower में जो हमारा जो पानी जो हमारा कंडेंसर से जो पानी आ रहा है इसमें, और ये पानी जो फिर हमारा कंडेंसर में जा रहा है। ओके दोस्तों, तो ये आउट हो गया, ये इन हो गया। तो जो इन पानी आता है वो हॉट वाटर गर्म पानी आता है, और जो आउट जाता है वो ठंडा पानी जाता है। ओके दोस्तों, तो अब क्या है range. Range किसको बोलते हैं? तो देखिए दोस्तों, range जो है हमारा ये जो range होता है, यहां से इसको यहां से यहां तक को range बोलते हैं, range बोलते हैं। यानी क्या range होता है? Hot water temperature minus cold water temperature, इसको क्या बोलेंगे? range. ओके दोस्तों, hot water temperature minus cold water temperature में अगर इसको माइनस कर देंगे तो वो हमारा range हो जाएगा। ओके दोस्तों, approach क्या हुआ दोस्तों? approach इसमें से अगर इसमें माइनस कर देंगे तो ये आ जाएगा approach.
देखिए दोस्तों, ये दो क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, range किसको बोलते हैं, approach किसको बोलते हैं। approach किसको बोलते हैं दोस्तों, ये हमारा जो कोल्ड वाटर टेम्परेचर जा रहा है, cold water temperature minus WBT temperature, WBT minus WBT temperature क्या बोलेंगे दोस्तों, approach. इसको क्या बोलेंगे, approach. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। एक एग्जांपल तो अभी हम आपको बता रहे हैं कि अगर मान लीजिए इधर से ये जो हमारा इन जो यहाँ से हो रहा है, ये मान लीजिए 42 डिग्री सेल्सियस मान लीजिए। ओके दोस्तों, ये यहाँ मान लीजिए 35 डिग्री सेल्सियस मान लीजिए। ओके दोस्तों, ये जो हमारा यहाँ जो WBT temperature होगा, जब W2 temperature मान लीजिए 25 डिग्री सेल्सियस। ओके दोस्तों, अब इसमें हॉट वाटर जो है, हॉट वाटर मान के चलिए 42 डिग्री सेल्सियस है minus 35 degree Celsius equal to कितना आ जाएगा दोस्तों, 7 डिग्री सेल्सियस। ये हमारा range हो जाएगा, cooling tower का range हो जाएगा। ओके दोस्तों, अगर ये इसमें अगर बात करें तो ये 35 degree Celsius minus 25 degree Celsius equal to कितना हो जाएगा दोस्तों, 10 डिग्री सेल्सियस। ये हमारा approach आ जाएगा। तो आप लोगों को समझ में आ रहा है दोस्तों, ये हमारा approach निकालने का तरीका ये है और range निकालने का तरीका ये है। अब क्या है दोस्तों, WBT। तो WBT जो हमारा क्या होता है, WBT समझिए दोस्तों, मान के चलिए एक थर्मामीटर है। अभी आज के डेट में दोस्तों दो तरह के थर्मामीटर भी आ रहे हैं। एक जो है विदाउट क्या होता है, एक थर्मामीटर जो है, मान के चलिए ये थर्मामीटर है। ओके दोस्तों, ये हम WBT के बारे में बात कर रहे हैं दोस्तों, WBT के बारे में बात, ये मान के चलिए थर्मामीटर है। अब थर्मामीटर को क्या कीजिए दोस्तों, एक कपड़ा ले लीजिए, इसमें कपड़ा सा गोल सा लपेट दीजिए, इसमें कपड़ा लपेट दिए और इसको गीला कर दीजिए, इसमें पानी थोड़ा डाल के गीला कर दीजिए। गीला करने के बाद बाहर का जो एम्बिएंट टेम्परेचर है इस पर रख के आप ऐसे चेक कीजिए, जो टेम्परेचर आपको बताएगा वो हमारा WBT temperature होगा। और WBT temperature आपका क्या है, ये दोनों से कम ही आना चाहिए, टेम्परेचर जो है आपका कम आएगा। ओके दोस्तों, ये हमारा WBT temperature है, इसको बोलते हैं WT temperature. यानी थर्मामीटर को उसमें कपड़ा लपेट दीजिए और थोड़ा सा पानी गीला करके उसको आप बाहर के एटमॉस्फेयर टेम्परेचर में रख के देखिए, अगर वो जो टेम्परेचर बताएगा जहां पे आपका जो है टेम्परेचर रुक जाता है उस टेम्परेचर को क्या बोलेंगे, WBT temperature. अब तो जनरली अब तो डिजिटली आ रहा है, इसमें पहले से लपेटा हुआ थर्मामीटर आ रहा है, लेकिन अब जिसमें नहीं है तो आप उसको ऐसे यूज करके चेक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अब क्या है, अब देखिए नेक्स्ट है efficiency. अब दोस्तों efficiency कैसे निकालते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। efficiency निकालने का क्या तरीका है। ओके दोस्तों, अभी बताने जा रहे हैं कि efficiency कैसे निकालते हैं। efficiency निकालने का फॉर्मूला है दोस्तों, efficiency निकालने का फॉर्मूला है range plus approach into 100। ये range निकालने, efficiency निकालने का आपका जो है ये efficiency निकालने का फॉर्मूला है दोस्तों। ओके, तो जो अभी हम देखिए, अभी हम बताएं approach, ये हमारा जो range है cooling tower का जो range है वो कम से कम हमारा जो है कितना मतलब आपका होना चाहिए, हमारा 10 डिग्री सेल्सियस तक हमारा रहता है। ओके दोस्तों, हमारा 5 to 10 जाता है, 5 डिग्री सेल्सियस से 10 डिग्री सेल्सियस तक रहता है। ओके दोस्तों, ये approach जो हमारा ये 5 डिग्री सेल्सियस टू 10 डिग्री सेल्सियस तक ये हमारा range होता है। approach की बात करें तो approach की हमारा जो है दोस्तों 2.8 डिग्री सेल्सियस से कम होना चाहिए, लेस देन कम होना चाहिए, यानी 2.8 होता है। तो जनरली ऐसा तो नहीं होता है, तो जनरली जब ऐसा नहीं होता है तो क्या होता है, हम लोग जो है 0 से 4 तक का जो है हम लोग इसका approach सही रखते हैं। ओके दोस्तों, अगर 2.4 से अगर ज्यादा हो जा रहा है आपका approach, अगर cooling tower का जो है approach अगर निकाल रहे हैं आप 4 से ज्यादा हो रहा है, तो फिर आप cooling tower का जो है आप अपना क्लीन कराइए या फिर डीस्केल कराइए या तो फिर जो है आपका पानी चेंज कीजिए, आपको मतलब जो करना है फिल्स क्लीन कराइए, जैसे मतलब करना है आपको उसको क्लीन करना है। ओके दोस्तों, तो approach का जो है ये है 2.8 से कम होना चाहिए, लेकिन जनरली ऐसा नहीं होता है, 0 से 4 तक रहता है। ओके दोस्तों, ये जो है range है 5 डिग्री टू 10 डिग्री सेल्सियस होता है, लेकिन यहाँ तक चलता है। ओके दोस्तों, अब आइए क्या है efficiency की बात करते हैं। efficiency क्या होता है, देखिए दोस्तों, ये भी efficiency बता रहे हैं, हम efficiency की बात कर रहे हैं। efficiency क्या हो गया दोस्तों, range हमारा कितना निकला दोस्तों 7, range plus approach, ये range plus approach 7 degree plus 10 degree, okay दोस्तों, इंटू 100। अब इसको करेंगे कितना आ जाएगा दोस्तों, ये इसको मल्टीप्लाई करने के बाद, कैलकुलेट करने के बाद जो है आपका 41.17% ये हमारा cooling tower का efficiency आ जाएगा। ओके दोस्तों, तो ये हमारा जो है cooling tower का efficiency आ जाएगा। तो आपसे पूछता है कि जो हमारा सीटी का performance डिपेंड करता है दोस्तों वो किस पे होता है, तो आपको बताना है कि range पे डिपेंड करता है, approach पे डिपेंड करता है, WPT depend पे करता है। ओके दोस्तों, ये हमारा Cooling tower इस पे डिपेंड करता है परफॉर्मेंस। और अगर आपसे पूछ दे कि किस मौसम में cooling tower का परफॉर्मेंस सबसे अच्छा होता है, तो आप क्या बताएंगे दोस्तों? तो आप बताएं cooling tower का सबसे अच्छा परफॉर्मेंस जो होता है वो जो है ठंड में होता है। मतलब जो हमारा कोल्ड का सीजन होता है उसमें cooling tower का परफॉर्मेंस जो है बहुत अच्छा होता है। लेकिन अगर सबसे खराब की बात करें तो आप लोग सोच रहे होंगे दोस्तों सबसे खराब तो गर्मी होना चाहिए, नहीं, सबसे ज्यादा खराब जो होता है हमारा बरसात के मौसम में होता है, रेनी सीजन में होता है। उसमें क्या होता है, cooling tower का परफॉर्मेंस थोड़ा खराब रहता है। ओके दोस्तों, तो सबसे ये सब क्वेश्चन जो है आपको पूछा जा सकता है। तो ये दोस्तों आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, cooling tower का परफॉर्मेंस कैसे निकालते हैं। ओके दोस्तों।